आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट Healthy सब्जियों से भरपूर मिक्स वेज रायता। अगर आपने एक बार इस रायते की recipe ट्राई की ना तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपके घर में सारी सब्जियों की छुट्टी हो जाएगी। कोई भी सब्जी खाना पसंद नहीं करेगा, सब यही रोज़ रायता बनवाने वाले हैं। बहुत ही Healthy, पौष्टिक से भरपूर स्वादिष्ट बनता है और अभी थोड़ी गर्मियाँ भी होने लगी हैं तो ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है और इसमें हम लेंगे बिल्कुल ताज़ा फ्रेश दही। ये घर पे जमा हुआ दही है, बहुत खट्टा दही नहीं लेना क्योंकि रायते में जब हम मसाले वगैरह डालते हैं ना दही वो और भी खट्टा हो जाता है, तो आपको खट्टे दही का इस्तेमाल नहीं करना। और यहाँ पे लिए मैंने भरपूर मात्रा में सब्जियाँ। तो मैंने यहाँ पे एक रेड कलर की गाजर ली है जिसको इस प्रकार से मैंने कद्दूकस कर लिया है। दो मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ली है, बहुत तीखी नहीं है, और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया जिसको भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने तीन प्रकार की सब्जियाँ लिए हैं। आप जो भी सब्जी खाना पसंद करें वो इस रायते के अंदर ऐड कर सकते हैं। मिक्स वेज रायते का मतलब ये होता है कि इसमें सारी सब्जियों को ऐड करें। तो मेरे घर पे यही सब्जी अवेलेबल थी और मुझे रायते में यही वाली सब्जियां ज़्यादा पसंद है, तो मैं यहाँ पे ये सारी सब्जियां ऐड कर रही हूँ। साथ में यहाँ जाएगा इसमें अनार के दाने। इससे ना एक खट्टा मीठा फ्लेवर आता है क्योंकि दही खट्टा होता है और अनार के दाने मीठे मीठे होते हैं, तो बहुत ही टेस्टी बनता है। यहाँ पे जाएगा इसके अंदर सेंधा नमक। आपको यहाँ पे काले वाले नमक का इस्तेमाल करना है, इससे रायते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे जाएगा टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर। अब अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे, सारे रायते को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले, सब्जियाँ सब दही के साथ एकदम से कोड हो जाएंगी। आप अगर एक बार ये रायता बनाएंगे ना तो आपके घर में रोज़ सारे घर वाले यही रायता खाना पसंद करेंगे और आपको घर पे सब्जी बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बहुत ही Healthy होता है और इतना ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे अब इसमें डालेंगे हम भुना हुआ जीरा। तो मैंने यहाँ पे तवे पे जीरे को अच्छे से रोस्ट करके उसको पीस लिया था। अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। जीरे के बगैर तो रायते का टेस्ट बिल्कुल अधूरा रहता है, तो आप इसमें जीरा ज़रूर से डालें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रायता हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है, सारी सब्जियाँ, मसाले। तो अब चलते हैं इसमें तड़का लगाते हैं। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे गैस ऑन किया और इस पर एक मैंने तड़का पैन रखा। इसमें डालेंगे हम देसी घी। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। इसको अच्छे से हम मेल्ट होने देंगे। जैसे ही घी हमारा मेल्ट हो जाएगा तो अब इसमें डालेंगे मसाले। तो मैंने यहाँ चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं जिसको बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है। ये यहाँ पे अच्छे से भुन चुकी है। और यहाँ पे हाफ टी स्पून डालेंगे हम राई के दाने, इसको अच्छे से चटकने देंगे। ये मैंने यहाँ पे पाँच से सात कड़ी पत्ते लिए हैं। आपके पास फ्रेश पत्ते हैं तो आप वह भी डाल सकते हैं। यहाँ पे दो मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, एक चौथाई चम्मच लिए मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर अच्छे कलर के लिए। और यहाँ पे डाली मैंने कसूरी मेथी बहुत अच्छे फ्लेवर के लिए। साथ ही यहाँ पे डालिया मैंने कश्मीरी लाल मिर्च, इससे सिर्फ़ कलर अच्छा आता है, वैसे इसमें तीखापन नहीं होता। अब अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। ये हमारा तड़का मसाला बनके तैयार हो गया। अब चलते हैं रायते की तरफ़। तो ये हम फटाफट से गरम गरम इसमें तड़का लगा देते हैं। तो ये हमारा घी के तड़के वाला रायता बनके तैयार हो गया। इतनी अच्छी खुशबू आ रही ना, बहुत ही अच्छी, इतना शानदार बनता है। आप एक बार इस प्रकार से रायता ज़रूर ट्राई कीजिए, आपकी फैमिली में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। ठंडा भी होता है, सब्जियों से भरपूर होता है, सारी सब्जियों वाले मसाले भी इसमें आ गए हैं, तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो मैंने यहाँ पे इसको अनार के दाने के साथ सर्व किया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप इसके साथ रोटी, पूरी, पराठे बनाइए और इसे एंजॉय कीजिए।
recipe अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलेंगे आपको नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।